Now, हमारी human being में कितनी हड़ियां है ये बज़पन से पढ़ते आ रहे है, there is 206 bones and कुछ cartilases है अगर हम बात करें इसमें कि skeleton को आप कैसे पूरी तरह से divide करोगे, group करोगे तो we divide it into two particular group, एक तो होगे axial और एक होगे appendicular Axial मतलब जिसे, suppose कि हमारा ये, एक हम लोग ले लेते हैं, यहाँ पर ही दिखाते हैं, चलो यह आपको मैं यहाँ पर ही axial और appendicular का मतलब समझा लेका Suppose that ये एक human body है, ठीक है, मजाक नहीं बढ़ाएंगा कोई diagram का तो ये जो beach का axis बना देता हैं, this is the beach of beach जो हमारा present होगा ये हमारा सब axis के अंदर आएगा, और ये जो side हैं, ये side में जो limbs है आपका ये आजाएगा आपको appendicular skeleton के अंदर, और beach of beach जो हमारा present है That is the axial skeleton, axial skeleton के अंदर आपको देखो लिखा हुआ है, NCRT ने उसमें कितने हटियां रखी है It is 80 bones, axial के अंदर कितने आगए, it is comprises of 80 bones जो की main axis बनाता है हमारे पूरे body का, it will form main axis of the body इसमें आपका skull आ जाएगा, आपका जो skull है, खोपड़ी, vertebral column आ जाएगा, sternum आ जाएगा, ribs आ जाएगा vertebral column पीछे की तरफ sternum हो गया, ribs हो गया, यहाँ जो आप जानते हो, rib case तो यह आ चाएगा इसके अंदर, समझ आगे यह एक बहुत बढ़िया flow chart यहाँ पर मैंने design करके आपको सामने रखा है, इसमें आप देखो human skeleton को हमने क्या बोला, एक axial और एक appendicular, axial में हमने बोला skull, vertebral column, sternum और ribs, तो skull में total अगर हम बात करें, facial bone और आपके cranial bone, दोनों को गहर जोड़ लिया जाए, तो इसमें आपके cranial bones आपके 8 हो गए, there is 8 cranial bones, facial bones आपके 14 हो गए, तो 14 और 8 कितने हो गए, 22 हो गए, और एक high wide bone होता है, जो कि आपको केवल single होता है, that is 1 only, और ear obstacles को भी इसमें include करेंगे, जो कि 3 होते हैं और 3 होते हैं paired, तो 3 into 2 करोगे न, paired है तो 3 into 2 करोगे न, paired है कि नहीं, दो कान है न, त 3 into 2 करते हैं, pair is 6, तो अगर हम बात करें, तो 22 इधर ही हो गया था, और 6 यानि 28 और यहां पर 1, 29 हुआ की नहीं, तो इस curl bones कितने हो गए, 29 हो गए, vertebral columns 26, sternum single bone होता है, और ribs में आपको 12 pairs of bones देखते हैं, तो calculate करके देखो 29, 26 and 1, पहले तो यह calculate कर लो पहले, कितने आपके, 10 and 6, here it is, and 12 pairs हैं, तो 12 pairs को आप कितना लिखोगे, 24 लिखोगे न, 24 लिखोगे की नहीं, यहां पर हो गए 6 और सब, क्या हो गया वाई, कैसे जोड़ दिया, यहां पर तो कह दी था न, 56 ही जार आगया साथ, अब आगया 80, समझा आगे calculation, axial skeleton system का, 29 प्लस 26, कितने आगया, 56 होगे और यहां 24 क्यों लिखा, क्योंकि ribs में 12 पेया थे, तो 12 into 2, that is 24, and we will add, that is 80 bonds, तो axial का तो खाता close होगे, axial हमने समझ दिया, अब आजा appendicular में, appendicular bonds में आपके 126 हड़िया, तभी तो जाके 126 and 80, तब ना यहां पर human skeletal system में हम लोग बोलते हैं, कि there is 206 bonds, there is 206 bonds, तभी तो बोलत the skeletal system है, उसके अंदर 4 limbs, hind limbs, ठीक है, 4 limbs आपके पास कितने होते हैं, बच्चा, there is 2 4 limbs, hind limbs कितने हैं, 2 हैं, तो इस तरह से 30 को multiply करते हैं, क्योंकि एक आपके limbs में 30, तो 2 आपके 4 limbs यानिकी 60, और एक यहां hind limbs में होते हैं 30, तो again hind limbs 2 हैं, तो 60 and 60 हो गए, यहां 120 हो गया, और pectoral girdle, pelvic girdle, 2 girdle होते हैं, ठीक है, pectoral girdle and pelvic girdle, तो pectoral girdle में 4 हो गए, 2 इस तरफ, 2 इस तरफ, और pelvic girdle में आपके 2 ही bone होते हैं, fused होते हैं, 2 ही bone होते हैं, तो आपके 6 इधर हो गए, तो 120 and 6, 126, बोलो clear है, पुरा calculation आपको समझ आ रहा है या नहीं हा रहा है, human skeletal system में, there is 206 bone, axial मे आपके हो गए 80, appendicular में हो गए 126, axial में कौन कौन से, skull में हो गए 29, vertebral column में हो गए 26, ठीक है, sternum में 1 हो गया, ribs में 24 हो गया, 12 pairs हो गया, appendicular में limbs को अगर लेलें, तो 4 limbs में 30, 30, 60, high limbs में 30, 30, 60, pelvic girdle में 4 और pectoral girdle में, sorry, pelvic girdle में 2 और pectoral girdle में 4, हो गए ना, 126, अब कहोगे सथ, यह जो cranial bone है, उसमें सब का नाम याद रखना जरूरी है क्या, frontal, parietal, temporal, occipital, ethmoid और यह सब नाम रखने जरूरी है क्या, याद करने जरूरी है क्या, so there is no need, जरूरी नहीं है, बच्चा याद कर, केवल यह याद कर लो कि दो होते हैं, parietal और temporal, PT, बाकि स सभी unpaired होते हैं, देख लो, बस इतना याद रख लो, और इस तरफ facial में सभी paired होते हैं, facial में सभी paired होते हैं, केवल दो unpaired होता है, एक mandible और एक bowler, बस, जितना बोला मैंने, बस उतना याद रखना है, कौन paired हो, कौन unpaired हो, बस इतना, खुशन अगर कभी frame भी हुआ, तो anatomy पढ़ोगे, तो वहाँ पे आपको पुरा का पुरा नाम के साथ पढ़ना होगा, ठीक है, innervations बगर सब कुछ पढ़ना होगा, muscle attachments सब कुछ पढ़ना रखता हो, now ear articles, ear articles में जो तीन नाम हैं, उसको याद रख लो, MIS, मिस, ठीक है, malleus, incus और steepest, यह मिस हुँ, जो है, term से याद रख सकते हो, MIS, यह बात समझ आ गई, पूरा, human skeletal system का पूरा division clear है, कैसे कैसे divide किया है, वो सब कुछ समझ आए, वही चीज़ यहाँ भी दे रखा है, skull bone 29 होते है, cranium में आपका 8 bone था, कैसे है, वो समझाय गया, facial में 14 होता है, कैसे है, वो समझाय गया, तो बस मैंने बोला, homer याद कर लो, और mandible याद कर लो, यही दो याद करो के बड़, जो कि unpaired होते है, paired को रोते है, PT, यानि parietal और temporal, इधा साइड से, यह न, अब आजाओ इधा, vertebral column जो आपको बताया था, vertebrae, जो कि आपके कितने थे, vertebrae आपने देखा 26, यह 26 adult में actually होते हैं, लेकिन अगर child की बात करें, तो वाँ 33 होता है, जो बात में fused होते हैं, यानि जो sacram होता है, वो पहले 5 होता है, वो 5 जो fused हो करके single bone बन जाता है, और coccyx जो होता है, वो initially 4 होते हैं, जो कि fused हो करके, कितने single bone बन जाते हैं, तो इधर से आप देखो, 5 में से एक बन गया, इसका मदब 4 का loss हुआ कि नहीं, और 4 में से एक बन गया, तो 3 का loss हुआ, तो 4 और 3 साथ का loss हुआ, तो 26 में अगर तुम 7 जोड़ दोगे, 7 जोड़ दोगे, तो कितने आएंगे, 26 and 7, you will add up, then how much you will get, तो 33 आएगा कि नहीं, इसलिए हम कहते हैं, चाइड में हमारा वर्टीब्रल फॉर्मूला 33 होता है, 33 का रिजन आपको बने दे दिया ना, वर्टीब्रल फॉर्मूला लेको पहले, तो यह समझ लो, देखो, C7, यह मैं लेक रहा हूँ, चाइड के लिए, ठीक है, यह चाइड के लिए लिए लिए, C7 लिख दिया मतलब यह आपको हो गया, वर्टीब्रल फॉर्मूला आप लोग लिख रहे हैं, इसमें तो कोई अंतर नहीं आग इधर में, there is no change up to this but sacrum हो जागा एक इसको हम लोग इसे ब्रैकेट में लिखते हैं fusion है इसलिए और coxial हो जाता है अब बन तो यह आपको दोनों में difference समझ मारा है क्या difference है there is 33 vertebral and in adult there is 26 vertebral is it done बच्चा लोग यहां तक समझ आ गया न कोई दिक्कत तो नहीं है तो रिप 26 vertebral golem sternum एक था रिपस आपने पता है जानते हो 12 इन पेर तो 24 लिखा है प्रेक्टरल गडल 4 पेल्विक 2 है न फोर लिम्स में आपने देखा दोनों जोड करके लिम्स अगर दोनों फोर लिम्स जोड देंगे तो 60 एक एक में देखोगे तो 30 30 हाई लिम्स में फिर से 60 सब कुछ जोड जाड दिया तो 206 हट दिया लेकिन चाइल्ड में 330 is it clear हत्व जोडिकल क vibes में को जो वेकिन की जोड़ल में जोड़ल